ये क्वेश्चंस कर चुके हैं तो बार बार क्यों आ रहा है? चलो मैं कल डिलीट करवाता हूँ इसको। इसके बाद मैंने ये कराया था, लेकिन दुर्भाग्यपूर्ण हमारी क्लास खत्म हो गई, तो मैं दोबारा कराऊंगा ये आपको, दोबारा कराऊंगा। ये सब हटा देते हैं, वैसे करा दिया था लेकिन जिन बच्चों ने कर लिया था दिमाग से गायब कर दो उसको, क्योंकि मैं भी डिलीट ही मार रहा हूँ यहाँ से। ये लो गायब कर दिया, ठीक है। यील्ड टिल मैच्योरिटी पे आ जाते हैं। मैं पिछले वाले टॉपिक को फिर से मैं दोबारा कराऊंगा आपको, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। bond valuation में bond yield की बात करेंगे, क्योंकि हमने स्टार्टिंग में कितने टॉपिक देख लिए थे सर इसके अंदर, हालांकि तीन टॉपिक है, मैंने लिखवाए थे, लिखवाए थे, तीन टॉपिक थे, तीन टॉपिक। कहाँ गया भाई, कहाँ गया? देखिए तीन टॉपिक था, ये वाला टॉपिक खत्म कर लिया। अब bond yield maturity YTM जिसको बोलते हैं, अब उसको स्टार्ट करने जा रहे हैं। इसके अंदर भी छोटे छोटे से तीन टॉपिक हैं जिसको हम फटाफट से खत्म कर लेंगे अभी। आ जाइए, अब सीख रहे हैं bond yield. Sir bond yield के अंदर क्या बातें होंगी? तीन पॉइंट्स है इसके अंदर, इसके अंदर तीन पॉइंट है। एक है सर होल्डिंग, होल्डिंग पीरियड, या पहले हम ले लेते हैं yield current period, yield current period, ठीक है सर। अगला ले लेते हैं यील्ड टिल मैच्योरिटी, अभी समझेंगे अभी, ओके सर। अगला ले लेते हैं holding, holding period return, that is HPR, holding period return HPR। ये तीन पार्ट है इसके अंदर। सबसे मेन हमारा ये है, इसको शॉर्ट फॉर्म में YTM बोलेंगे, YTM बोलेंगे, ठीक है सर।
इस पे अपडेट वेडनेसडे तक अपडेट हो रही है, लगभग लगभग इसमें तो हो गई होगी। वेडनेसडे तक टाइम मिलेगा और आपको एक नंबर दिया जाएगा जिसमें किसी बच्चे का कंटेंट रह गया है, नहीं दिख रहा है तो उसके ऊपर कर दिया जाएगा, क्योंकि सैटरडे हुआ था उसके बाद हो जाएगा। अभी मैं सारे डाउट्स के ना जितने अभी पहले तो आप सबसे पहले तो सर क्लास के ऊपर फोकस करिए और उसके हिसाब से करेंगे, ठीक है, पहली क्लास, ठीक है, क्योंकि हर बातचीत में फिर रह जाएगा हमारा। हमारा इसके अंदर होगा कूपन रेट, कूपन रेट इसको कह सकते हैं इंटरेस्ट डिवाइडेड बाय, देखा अभी बात के चक्कर में हम इसको समझाना था मैं भूल गया, divided by current market. Sir जब पहला हमारा मेथड था, क्वेश्चन आया बच्चे का, सर हमें ये फैसला करना है यानी डिसीजन लेना है कि बॉन्ड को यानी डिबेंचर को हमें शुड शुड बाय करना है या नहीं करना है, यही तो फैसला लेना है पूरे चैप्टर में। तो सर बॉन्ड को हमें बाय करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, ये हमने intrinsic value में, intrinsic value के अंदर तो सीखा था। तो सर यहाँ पे आप पहले P zero निकालते थे और बॉन्ड का मार्केट प्राइस देखते थे, बॉन्ड का P zero और मार्केट प्राइस। तो P zero और मार्केट प्राइस की अगर हम बात करें तो यहाँ पे सर बॉन्ड का मार्केट प्राइस हजार है और अगर P zero हमारा 600 आता है तो हम बोलते थे ना भाई ना खरीदेंगे क्योंकि तेरा तो महंगा है, होना 600 चाहिए। हमारा 600 है, मार्केट में 400 में मिल रहा है, तो हम बोलते थे भाई खरीद लेंगे कि भैया इसका रेट तो 600 होना चाहिए लेकिन 400 में मिल रहा है। लेकिन कई बार दिक्कत ऐसा आ सकता है कि आपके पास बहुत सारे बॉन्ड है, मान लो बॉन्ड ए है, बॉन्ड बी है, बॉन्ड सी है, बॉन्ड डी है, और इसका मान लेते हैं कूपन रेट 6% है, एक का कूपन रेट 7% मतलब मान लो 8% है, एक का कूपन रेट मान लो 10% है, एक का 12% है। इन सभी का मार्केट प्राइस भी अलग है, 600, 800, 700 और 300। तो अब कैसे फैसला किया जाए कि हमें कौन सा बॉन्ड खरीदना चाहिए। मान लेते हैं कि इसका भी हमारा जो पी जीरो आया, पी जीरो इसका आया 700, इसका पी जीरो आया हमारा मान लेते हैं 900, इसका पी जीरो आया मान लेते हैं 800, इसका पी जीरो आया मान लेते हैं 400। अब मुझे बताइए, आप कहेंगे कि सर खरीद लो खरीद लो खरीद लो। अब बताओ पी जीरो यानी 700 का होना है 600, यस बाय। अब 800 और 900, 900 रुपए होना चाहिए पी जीरो, मतलब हम इतना होना चाहिए 800, आप इसको भी बोलोगे यस।
800 और 700 होना 800 चाहिए और है 700, आप इसको भी बोलोगे यस। होना 400 और है 300, इसको भी क्या बोलोगे यस। आपने सबको यस बोल दिया, लेकिन मेरा सवाल तो यह है कि इसमें से कौन सा खरीदूं ये बताओ। क्या आप यहाँ पे फैसला लेके बता सकते हो कि इसमें से कौन सा बेस्ट रहेगा खरीदना, तो मुझे बताइए। प्राइस के बेसिस पे एक बॉन्ड का तो हम बता सकते हैं, अगर मेरे पास एक एक ऑप्शन हो, सिर्फ ए पार्ट हो तो तो बता दूंगा खरीद लो या नहीं खरीदो, लेकिन मल्टीपल ऑप्शन आ जाए तो उसके अंदर से फैसला लेना बड़ा ही मुश्किल हो जाता है, बहुत मुश्किल हो जाता है उसके अंदर फैसला लेना। सर एप्लीकेशन, अरे अभी पुरानी बात पढ़ रहे हैं, तो सर इसका मतलब सर अगर आप मुझे बता दो कि यहाँ का जो रिटर्न है, यहाँ का रिटर्न 6% है, यहाँ का रिटर्न 7% है, यहाँ का रिटर्न 5% है, यहाँ का रिटर्न 12% है, यानी परसेंटेज टर्म्स में इनकम बता दो, तो मैं बोलूंगा जहां पे सबसे ज्यादा रिटर्न है इसको बाय कर लो। तो जो ये रिटर्न की कैलकुलेशन करते हैं ये यील्ड फॉर्मेट में होता है, इसको क्या बोलते हैं, यील्ड फॉर्मेट में। इसलिए हमें ये वाला टॉपिक पढ़ाया जा रहा है बॉन्ड यील्ड, क्योंकि अब जो आपको निकालना है सर, अब वो आपका किस फॉर्मेट में आ जाएगा, एक परसेंटेज फॉर्मेट में आ जाएगा, जिससे आपको मल्टीपल बॉन्ड हुए तो वहां पे एक डिसीजन बनाने में आपको आसानी हो। ठीक है सर, ये बात समझ गए। तो ये है हमारा कूपन रेट का, ठीक है ना। करंट प्राइस, तो मैं करंट प्राइस का भी एक क्वेश्चन देख लेता हूं, कोई मिल जाए आपके बुक में तो मैं हैंड टू हैंड क्वेश्चंस कराता जाऊंगा। मैंने एक देखा तो था करंट प्राइस, करंट प्राइस का कौन सा क्वेश्चन मिलेगा, कौन सा क्वेश्चन मिलेगा, D D B deep discount, अभी तो सीधा वाई टी एम है, zero coupon bond, holding period, return, risk, problem में देख लेते हैं। कोई क्वेश्चन दिख जाए तो अभी हैंड टू हैंड करके खत्म करें उसको। और एक चीज और, परपेचुअल बॉन्ड में भी यही करोगे, परपेचुअल में भी, परपेचुअल वाले में भी यही फॉर्मूला होता है, वो तो हम आगे देख लेंगे। मुझे कोई current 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 का मिल जाए, आप बता दीजिए, आपको कोई पता लग रहा हो, क्योंकि शायद मुझे ढूंढने में देर भी हो जाए, आपको पता लग जाएगा, आपके पास बुक है तो बता दीजिए कौन सा क्वेश्चन है, मैं अभी करा देता हूँ आपको। देखा तो था मैंने, देखा तो था।
बाद बाकी सारे करंट करंट के ऊपर हैं, मतलब वाई टी एम के ऊपर हैं, सारे वाई टी एम के ऊपर हैं। क्रेडिट रेटिंग आ गया, लास्ट बार देख लेता हूँ, दिख गया तो ठीक है, नहीं तो फिर हम अगले टॉपिक पे बढ़ जाएंगे। ये मिल तो गया, एक सिर्फ फॉर्मूला मिला, annual interest current market price, इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चंस नहीं मिला, नहीं है। चलो क्वेश्चन तो नहीं दिखा मुझे, बाद बाकी अगर दिख जाए तो ये फॉर्मूला अप्लाई करोगे। इसके बाद सबसे मेन है हमारा यील्ड टिल मैच्योरिटी, इसको हम आगे बढ़ते हैं और आगे इसको पूरे अच्छे से करते हैं, इसमें थोड़ा सा टाइम टेकिंग रहेगा। Yield till maturity, yield till maturity, साहब ये क्या है? यील्ड टिल मैच्योरिटी को निकालने के लिए दो फॉर्मूले हैं और ये बड़ा आसान है। दो फॉर्मूले कहते हैं, दोनों फॉर्मूले से सेम आंसर आएगा, एग्जामिनर का मन करेगा मैं इससे पूछूंगा तो इससे। एक है अप्रोक्सीमेट, अप्रोक्सीमेट ओके सर, दूसरा है आईआरआर मेथड। सर आईआरआर ये तो कुछ याद आ रहा है, internal rate of return. Approximate method के अंदर दो पार्ट आ जाएंगे, पहले एक पार्ट कर लेते हैं, दो पार्ट है वैसे मैं एक कर लेता हूं, हम एक पार्ट इधर वाला डिस्कशन कर लेते हैं। ये होगा हमारा, अगर हम बात करें Y T M, Y T M sir इस परसेंटेज फॉर्म में आंसर आएगा, सबको पता है, तो कहा गया वाई टी एम क्या होगा सर? वाई टी एम होगा interest amount, interest amount plus आपका रिडीमेबल वैल्यू माइनस में आपका पी जीरो जो करंट प्राइस है डिवाइडेड बाय एन होगा, उसके डिवाइडेड में आरवी होगा प्लस में पी जीरो कह लो, इशू प्राइस कह लो, डिवाइडेड बाय टू। ये फॉर्मूला हमारा वाई टी एम निकालने का है। और सर आईआरआर का भी एक रहेगा। सर इसका क्या फॉर्मूला है, मैं फॉर्मूला लिख देता हूं फिर मैं इस फॉर्मूले को समझाऊंगा। सर यानी Y T M, sir Y T M क्या होगा sir? Lower rate plus positive NPV, positive NPV divided by positive NPV minus minus negative NPV इनटू में हायर रेट माइनस में लोअर रेट, ये फॉर्मूला है। अच्छा सर, ये भी फॉर्मूला वाईटीएम निकालने का, ये भी फॉर्मूला वाईटीएम निकालने का, तो हमें कौन सा इस्तेमाल करना है? दोनों से आंसर सेम ही आता है, लेकिन इस फॉर्मूले को अप्रोक्सीमेट कहा जाता है। जैसे मान लो अभी तक आपका जैसे 10.6 आया तो आपने लिख दिया सर इसको, या 10.67 या 69 आया तो आपने इसको 10.7 कर दिया राउंड फिगर में, एक्चुअल तो नहीं है। तो ये फॉर्मेट फॉर्मूला क्या कहता है, ये अप्रोक्सीमेट है और ये चलता भी आया है, ऐसा नहीं है कि ये गलत है। लेकिन कई बार एग्जामिनर बोलता है भैया हमें अप्रोक्सीमेट से मत बताओ, हमें रियल बताओ। मतलब मैं कहूं इससे आंसर हमारा 99% एक्यूरेट आता है, तो इससे आंसर हमारा लगभग 99.9% एक्यूरेट आता है। 100% तो कोई भी एक्यूरेट नहीं दे सकता, ये मान लो, बस 0.9 का फर्क है, इसलिए सिर्फ हम इस फॉर्मूले को अप्लाई करेंगे। एग्जामिनर बोलता है कि हमें पूरा मान लो 100 ही मान लो, एग्जामिनर कहेगा भैया हमें तो 100% का एक्यूरेसी चाहिए, उसके हिसाब से बताओ, तो हम इसके हिसाब से बता देंगे। और अगर एग्जामिनर कुछ नहीं बोलेगा तो हमारी तो मौज है कि हम इसके हिसाब से बताएं या इसके हिसाब से बताएं। तो चलिए हम कुछ क्वेश्चंस करेंगे जिसके अंदर मैं इस फॉर्मूले से भी करके दिखाऊंगा और इस फॉर्मूले से भी करके दिखाऊंगा, और दोनों से करने के बाद आपको एक्चुअल रिजल्ट पता चलेगा, बिल्कुल नॉमिनल सा फर्क आएगा। सर हमें एग्जाम में कौन सा कहना, अगेन बोल रहा हूं, आपकी इच्छा होगी इससे और इससे दोनों में से किसी से कर सकते हो, ठीक है। वन माइनस टी बोल रहा है अभिषेक, वन माइनस टी के लिए मैंने यहाँ पे छोड़ दिया है, जगह छोड़ दिया है, यहाँ पे ये पोस्ट टैक्स के लिए आता है, आपने बोल ही दिया पोस्ट टैक्स लेना है। अगर आपको पोस्ट टैक्स दे दे तब आपका फॉर्मूला होता है वाई टी एम। हालांकि सवाल है नहीं, लेकिन आपने बोल दिया तो interest one minus T plus redeemable value और आफ्टर टैक्स, इसको बोल देते हैं आफ्टर टैक्स, छोटा पड़ेगा जगह हमारे लिए, छोटा जगह पड़ेगा, ध्यान देना, मैं अभी साइड कर दूंगा दिख जाएगा। माइनस आपका P zero divided by N और आर बी, मैं पी लिख रहा हूं, पी का मतलब post tax, P zero divided by two, ये होता है अगर पोस्ट टैक्स पूछा जाए तो। अभी फिलहाल पोस्ट टैक्स नहीं पूछा जा रहा तो हम बिल्कुल सिंपल तरीके से कर लेंगे, जिसमें कोई दिक्कत आने वाली है नहीं। चलिए सर एक सवाल हो जाए, टेन तो कर ही लिया हमने, एक सवाल करा दो सर, एक सवाल, हम एक सवाल करेंगे जिसके अंदर मैक्सिमम टू मैक्सिमम हमें समझ में आ जाए। कौन सा क्वेश्चन करना चाहिए, यहाँ पे तो बार बार पलटना पड़ता है, एक बार देख लेते हैं इससे रिलेटेड जो उसमें फिट बैठ जाए बहुत सारी चीजें।
हमारा इलेवन इलेवन कहता है Y T M bond should be buy if required rate of return twelve percent. क्या हमें बाय करना चाहिए? चलिए हम करेंगे सर टेन पॉइंट इलस्ट्रेशन फोर पॉइंट इलेवन। अब मेरा मन कर रहा है मैं फोर पॉइंट इलेवन की जगह पे, यहाँ तो है ही नहीं फोर पॉइंट इलेवन, अरे यार चलो दूसरा देखते हैं, प्रैक्टिकल प्रॉब्लम लगाया है नहीं लगाया। चलो फोर पॉइंट टेन भी है हमारा। चलिए इस क्वेश्चन को कर लेते हैं। यहाँ पे दोनों आ गया, वाई टी एम भी आ गया, वाई टी सी भी आ गया। यील्ड, चलिए सवाल देख लेते हैं, इसको पूरा समझेंगे, एक सवाल में ही हमारा पूरा कॉन्सेप्ट खत्म हो जाएगा और उसके अंदर हम कर पाएंगे। सर पूरा कॉन्सेप्ट का मतलब क्या, आपका एक क्वेश्चन करोगे तो आपके दोनों पार्ट खत्म हो जाएंगे जो हमने देखे थे अभी, ठीक है। मैं फटाफट से करता हूं, पढ़ते हैं। The following information available in respect of bond, face value उसका हजार रुपए है, कूपन रेट आठ परसेंट है, टाइम मैच्योरिटी दस साल है, मार्केट प्राइस आपका ग्यारह सौ चालीस है, मार्केट प्राइस कितना है ग्यारह सौ चालीस, और आपका ये कॉलेबल, कॉलेबल मतलब ये आगे की बात कह रहा है, इसको हम बाद में करेंगे, ये वाईटीसी निकालने के काम आता है, वाईटीसी इसको बाद में देखेंगे, ग्यारह सौ चालीस है, ठीक है, मार्केट प्राइस ग्यारह सौ चालीस है। अब हम एक सबसे पहले मेथड वन, यानी अगर हम अप्रॉक्स, अप्रॉक्स से निकालें, अप्रॉक्स से निकाल लेते हैं इसको सर, हम आंसर निकाल लेते हैं। आंसर को हम पहले मेथड से निकाल के दिखा रहे हैं, यानी अप्रॉक्स मेथड से, अप्रॉक्स मेथड से। सर अप्रॉक्स मेथड से क्या होता है हमारा sir, Y T M, Y T M ये होगा sir interest plus redeemable value minus P zero जो करंट मार्केट प्राइस है, divided by, divided by N time, इस सभी के divided by R Y R V plus में P zero divided by two. Okay sir, इस फॉर्मूले में लगाते हैं। सर हमें सवाल में क्या क्या गिवन है, सर सवाल में क्या क्या गिवन है बता दो। सर यहाँ पे हमारा रिडीमेबल वैल्यू कहता है the following information available, face value हजार है तो आपको बताया नहीं, करंट मार्केट प्राइस नहीं पता तो मान लो रिडीमेबल एट पार है तो रिडीमेबल वैल्यू मान लो आप एक हजार रुपए, और हमारा पी जीरो आज की डेट पे जो करंट मार्केट प्राइस है दैट इज ग्यारह सौ चालीस, एंड टाइम क्या दे रखा है सर, टाइम दे रखा है हमें सर दस साल, और रेट क्या दे रखा है, कूपन रेट, कूपन रेट दे रखा है हमें कितने, आठ परसेंट। चलिए सर करिए फटाफट। इंटरेस्ट क्या आएगा सर, इंटरेस्ट क्या आएगा, इंटरेस्ट तो फेस वैल्यू पे निकालोगे, आठ परसेंट है तो अस्सी, Plus R B redeemable value क्या है सर? एक हजार माइनस में ग्यारह सौ चालीस डिवाइडेड बाय एन। एन क्या है सर? एन क्या है हमारा? मेरे हिसाब से आपको ये सारे टर्म्स तो पता है ना, इंटरेस्ट रिडीमेबल वैल्यू बता रहा हूं मैं साथ के साथ, अगर नहीं है तो आप लिख लीजिएगा इन सभी को, दिक्कत नहीं होगा। टेन है, इन सभी के डिवाइडेड बाय एक हजार और इसको प्लस कर देंगे ग्यारह सौ चालीस डिवाइडेड बाय आपका टू। इसको सॉल्व करते हैं। एक ये आंसर, क्या ये आंसर गलत है? नहीं, ये आंसर भी ठीक है हमारा, लेकिन मैं दोनों से ही कर रहा हूं यहाँ पे। तो 140 डिवाइडेड बाय एक सौ चालीस, ग्यारह सौ चालीस ही है ना, हाँ ठीक है। चौदह माइनस अस्सी, ये आ गया छियासठ, ऊपर वाला हिस्सा आ गया छियासठ डिवाइडेड बाय ग्यारह सौ चालीस प्लस एक हज़ार डिवाइडेड बाय टू, ये आ गया एक हज़ार सत्तर। तो छियासठ डिवाइडेड बाय एक हज़ार सत्तर इंटू में सौ, तो साहब ये जो रेट आ गया ना निकल के, इंटू में हंड्रेड भी ये ध्यान रखिए, वन वन सिक्स आ गया, वन सिक्स आ गया। तो ये हमने किस फॉर्मूले से सॉल्व कर लिया? ये कर लिया अप्रोक्सीमेट। क्या सवाल का आंसर ये हो सकता है? जी हाँ, इतने पे भी हम सवाल छोड़ सकते हैं, लेकिन मैं इसको आपका दूसरे मेथड से भी करके दिखा रहा हूं, आईआरआर मेथड से। सर आईआरआर मेथड से करने के लिए कुछ शर्तें, कुछ नियम है जो कि आपको फॉलो करना होगा। पहले आपको प्रेजेंट वैल्यू निकालना होगा, क्योंकि आपको नेट प्रेजेंट वैल्यू चाहिए। तो नेट प्रेजेंट वैल्यू क्या होता है सर? नेट प्रेजेंट वैल्यू होता है हमारा P zero, present value of net, यानी present value of present value, यानी आप पी जीरो कह सकते हो, पी जीरो माइनस में, माइनस में मार्केट प्राइस, माइनस में मार्केट प्राइस कह सकते हो, ठीक है। या प्रेजेंट वैल्यू कैश इनफ्लो और कैश आपका करंट कैश इनफ्लो कह सकते हो उसको, ठीक है। मैंने ऐसे लिख लिया sir. Okay sir, present value यानी पी जीरो कैसे निकालते हैं सर? आपको पहले पी जीरो निकालना है या फिर बी जीरो कह लो, कैसे निकालोगे? इंटरेस्ट और P V A F plus में आपका रिडीमेबल वैल्यू इनटू में पी वी एफ, इससे तो प्रेजेंट वैल्यू आएगा, इसमें से मार्केट प्राइस माइनस कर दोगे तो क्या आ जाएगा? एनपीवी आ जाएगा। तो हमारे वाले सवाल के अंदर देखा जाए तो इसी सवाल को सॉल्व करते हैं। तो सर सबसे पहले बी जीरो निकाल लेते हैं, बी जीरो क्या आएगा, और हमारा ट्रायल एंड एरर है। चलिए मैं पीछे करता हूं, आईआरआर मेथड, आईआरआर मेथड। अब दूसरा मेथड आ जाते हैं, सेकंड मेथड में कौन सा मेथड है सर? आईआरआर। आईआरआर करने के लिए step number one, step number one सबसे पहले कैलकुलेट करना है net present value. Net present value क्या कहता है? नेट प्रेजेंट वैल्यू कहता है आपका, जिसे बी जीरो कह लो, intrinsic value minus market price. Sir B zero कैसे निकालते हैं? सर बी जीरो निकालते हैं हम इंटरेस्ट पीवीएएफ प्लस में आरवी और पीवीएफ। ओके सर, इसके बाद देखा जाए, इसके बाद देखा जाए और क्या निकालेंगे, आईआरआर हो गया, पी एनपीवी हो गया, बी जीरो एनपीवी हो गया। इसके बाद देखा जाए, सेकंड, चलिए बाद में बात करेंगे, ये निकाल लिया, ठीक है। स्टेप नंबर टू, आपको फाइंड करना है one positive NPV and another negative NPV. अगर आपको पॉजिटिव एनपीवी चाहिए तो आपको रेट को, रेट को माइनस करना होगा, डाउन करना होगा। अगर आपको पॉजिटिव एनपीवी चाहिए तो रेट को कम करना होगा। अगर आपको नेगेटिव एनपीवी चाहिए, नेगेटिव एनपीवी चाहिए तो आपको रेट को आपको ऊपर करना होगा, यानी रेट को बढ़ाना पड़ेगा, ठीक है। तो हम अप्रोक्सीमेट फॉर्मूले को ध्यान रखते हुए हमारा लगभग लगभग एक रेट तय हो गया। सर एक रेट क्या मिला हमें, वहां पे मिल गया छह परसेंट, अंदाजा मिल गया कि छह परसेंट रेट होगा, नहीं तो अदरवाइज आप कोई भी रेट ले लो, छह ले लो, आठ ले लो, दस ले लो, पांच ले लो, चार ले लो, यानी कोई भी रेट लेके कर सकते हो, या रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न दे रखा हो तो वो ले लो आप। फिलहाल हम इसमें क्या करते हैं, इसको करने के लिए यहाँ पे एक छह परसेंट आया तो हमें अंदाजा हो गया, तो हम यही छह परसेंट को बेस मान लेते हैं, मर्जी है। Sir I R R, I R R is equal to, पहले हम छह परसेंट से आई आर आर क्या होता है फॉर्मूला, लोअर रेट प्लस में positive NPV divided by positive NPV minus में नेगेटिव एनपीवी इनटू में आपका हायर रेट माइनस में लोअर रेट। ओके सर, आगे देखते हैं। चलिए सर, हम सबसे पहले एनपीवी निकालेंगे। एनपीवी यानी पहले एनपीवी से पहले हमें निकालना पड़ेगा, मान लो बी जीरो। बी जीरो क्या कहता है सर, इंटरेस्ट। मैंने फॉर्मूला लिख लिया तो रिपीट नहीं करूंगा, पहले मैं इंटरेस्ट ले लेता हूं। तो इंटरेस्ट मेरे सवाल में क्या था, एट्टी था, और इसको जगह छोड़ देते हैं, प्लस रिडीमेबल वैल्यू कितना था सर, एक हज़ार, इसको जगह छोड़ देते हैं और यहाँ पे ले लेते हैं। सर हम छः परसेंट को बेस मान रहे हैं तो छः परसेंट के हिसाब से देखा जाए one divided by one point zero six, एक साल, दो साल, तीन साल, चार साल, पाँच साल, छः साल, सात साल, आठ साल, नौ साल, दस साल। मेरे सवाल के अंदर मैच्योरिटी टाइम दस साल था तो मैंने दस साल लिया है। अब यहाँ पे क्या करोगे सर, यहाँ पे करेंगे zero point five five eight.
और इसका जीटी कर देंगे तो ये आ गया seven point three six into hundred, तो ये आ गया हमारा fifty five double eight point eight plus five five eight, five five eight, five double eight point eight plus five five eight. Sir ये आ गया हमारा ग्यारह सौ छियालीस पॉइंट एट है। इसको हम अप्रोक्सीमेट कर दें अगर तो ग्यारह सौ सैंतालीस भी कर सकते हो। अब हम निकाल लेते हैं एनपीवी। पहले देख लें कि हमारा एनपीवी पॉजिटिव है नेगेटिव, तो ग्यारह सौ सैंतालीस माइनस में हमारा मार्केट प्राइस है ग्यारह सौ चालीस, तो ये आ गया हमारा पॉजिटिव में सात, पॉजिटिव का सात आ गया। अब हमें पॉजिटिव वैल्यू पता चल गया, तो अब हमें कहाँ जाना है, नेगेटिव वैल्यू पे जाना है। तो नेगेटिव वैल्यू में हमें क्या करना है, अगर एनपीवी नेगेटिव चाहिए तो आपको रेट को बढ़ाना होगा। तो आपका रेट छह परसेंट था, अब आपको एक रेट बढ़ाना होगा। आप मान लो सात मान लो, आठ मान लो, नौ मान लो, दस मान लो, लेकिन सिर्फ सात रुपए का डिफरेंस है तो एक पॉइंट बेसिस पॉइंट भी बढ़ा दोगे तो चल जाएगा, एक पॉइंट भी बढ़ा दोगे। तो अगला हम निकाल लेते हैं सर, अगला नेक्स्ट, अगर हमें नेगेटिव एनपीवी चाहिए तो उसके लिए हम ट्राई कर रहे हैं। यहाँ पे क्या करोगे सर, सबसे पहले हम निकाल लेते हैं is equal to, हम ले लेते हैं, ट्राई करते हैं सर सेवन परसेंट पे। सर क्या होगा, एट्टी ब्रैकेट बंद हजार, चलिए आइए one divided by one point zero seven, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, ये आ गया five zero eight point five zero eight. GT करेंगे seven point zero two into eighty, तो ये आ गया sir five six one plus five zero eight, तो five six one plus five zero eight that is आ गया हमारा ग्यारह जीरो सिक्स नाइन, ग्यारह जीरो सिक्स नाइन। मैं इधर कर रहा हूँ इसके आगे कंटिन्यू, ग्यारह जीरो सिक्स नाइन, इसके अंदर हमारा नेट प्रेजेंट वैल्यू आ जाएगा वन जीरो सिक्स नाइन माइनस ग्यारह सौ चालीस, तो माइनस ग्यारह सौ चालीस ये आ गया सेवेंटी वन माइनस का। ओके सर, अब निकाल लो आईआरआर। आईआरआर निकालने का लोअर रेट, तो अब इस रेट में से और इस रेट में से दोनों में से लोअर रेट कौन सा होगा, इस रेट में से और दूसरे रेट में से लोअर रेट कौन सा होगा, तो सर सिक्स प्लस पॉजिटिव एनपीवी, बताओ पॉजिटिव एनपीवी क्या है, सेवन डिवाइडेड बाय पॉजिटिव सेवन, और अल्टीमेटली जब आप इस ब्रैकेट को ओपन करोगे तो माइनस यहाँ पे भी है, तो माइनस माइनस जाके प्लस हो जाएगा, मैंने लगाया नहीं तो ये प्लस में जाके इकहत्तर ही हो जाना है। इनटू में अब रेट हायर रेट कितना था सात माइनस में छः, अब आ जाइए सर सात divided by seven divided by eighty, eighty into में वन, और प्लस में छः, मैंने पूरा सॉल्व कर दिया, six point zero eight seven five. ये आ गया हमारा किसका आंसर सर, इसका। अगर पीछे वाले आंसर को देखेंगे तो यहाँ पे जवाब आ रहा था सिक्स पॉइंट वन सिक्स, लेकिन यहाँ पे देखेंगे तो जीरो एट सेवन। नॉर्मली माना जाता है कि क्योंकि ये हमने ट्रायल एरर का हेल्प लिया है तो इस फॉर्मेट को हमारा अच्छा माना जाता है, इस फॉर्मेट के फॉर्मूले को बेस्ट माना जाता है कि ये ज्यादा बेटर है। ऐसा नहीं है कि ये गलत है, आप देख लो थोड़ा बहुत फर्क आता है। तो यानी हमारा देखा जाए तो हम क्या देख रहे थे सर, मैं यहीं पे लेके आ जाऊं उसको, फॉर्मूले वाले चार्ट को यहीं लेके आ जाऊं सो दैट दिक्कत ना हो। फॉर्मूला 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 ये रहा। हम क्या देख रहे थे सर, एक तो अप्रोक्सीमेट का ये फॉर्मूला होगा, ये भी सही है और ये भी सही है। हमने दोनों पॉइंट से सवाल को कर लिया, ये पहले अप्रोक्सीमेट वाले से करा और इसको मैंने किससे करा, आईआरआर मेथड से करा। आप बता दीजिए यहां तक कोई डाउट है तो बताइए, नहीं तो फिर हम अगले कॉन्सेप्ट पे चले। यहां तक कोई डाउट है तो बताइए, नहीं तो अगले कॉन्सेप्ट पे चले हम। यहां तक किसी स्टूडेंट को कोई डाउट है तो जल्दी जल्दी बता दीजिए आप। सर कूपन रेट तो क्वेश्चन में आठ परसेंट है, तो लोअर रेट सेवन परसेंट क्या हुआ? नेहा, यहाँ पे कूपन रेट से हम जस्टिफाई नहीं करते, हमने यहाँ पे अपनी मर्जी से कोई भी रेट लिया हो उससे जस्टिफाई करना है। एक हमें पॉजिटिव वैल्यू है, एक नेगेटिव। आपने कहा एट मानो सर, आप एट मान के करोगे तब भी आंसर यही आएगा, आपका आंसर में कोई फर्क नहीं होगा, ठीक है ना। हम कूपन रेट को हम नहीं मानते बेस, हम अपनी मर्जी से कोई भी रेट मान लेते हैं ताकि एक पॉजिटिव एक नेगेटिव वैल्यू आ जाए। एक हमें सिक्स पकड़ लिया, हमें पता था भैया सिक्स पे तो पॉजिटिव आना ही है, एक सेवन लेके नेगेटिव लेके कर लिया हमने। बताइए कोई डाउट? कूपन रेट और रिटर्न रेट बीच डिफरेंस क्या है? कूपन रेट तो इतना ब्याज मिलेगा, रिक्वायर्ड रेट है हमें इतना ब्याज चाहिए, तो हमें रिक्वायर्ड रेट के अकॉर्डिंग सारा फैसला लेना पड़ता है। कूपन रेट तो आपको बोल ही रहा हूं, मैंने बोला भैया दस परसेंट ब्याज मिलेगा, तो आप बोलते हैं सर दस नहीं है बारह होता तो बढ़िया होता, बारह परसेंट ब्याज होता ना तो मजा आ जाता, आप तो दस ही दे रहे हो, दूसरे तो बारह दे रहे हैं, तो बारह जो आप सोच रहे हो that is required rate of return, आपकी रिक्वायर्ड है बारह, लेकिन कूपन रेट मैंने दस परसेंट जस्टिफाई कर दिया। एक बार आप बारह परसेंट से सारी कैलकुलेशन लगाओगे और आप देखोगे आपके लिए बेनिफिशियल है या फिर नहीं। देख लीजिए कोई डाउट है।
बताइए साहब कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं सर, अगले पॉइंट पे आ जाओ, अगले पॉइंट पे आ जाओ। सर क्वेश्चन में एक और बात कह रहा था लेकिन आपने उस क्वेश्चन का बताया नहीं। वाई टी सी, वाई टी सी, अरे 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 अरे, वाई टी सी कहता है आपका कॉलेबल सिक्स ईयर है। कॉलेबल, कॉलेबल का मतलब होता है वाई यील्ड टिल मैच्योरिटी था, ये यील्ड टिल कॉलेबल है, यानी कॉल कर लिया जाए। होता क्या है जनरली आप समझना, वाई टी सी आपका सच बता देता हूं, सिंपल है वही बात, लेकिन बस बताना है तो बता देते हैं। होता क्या है जनरली, आप ध्यान से देखो, ये मान लो फॉर एग्जांपल एक बॉन्ड इशू किया, एक बॉन्ड इशू किया किसने सर, एक्स वाई जेड ने, एक्स वाई जेड ने, और बॉन्ड टेन परसेंट पे इशू किया। आप मुझे पहले एक जवाब दो, मैं आपके जनरल नॉलेज टेस्ट करना चाहता हूं। आप बताओ मुझे एफडी का रेट, जो फिक्स डिपॉजिट का रेट है, ये जो रेट है ये ऑलवेज कांस्टेंट रहता है या बढ़ता घटता रहता है? फिक्स डिपॉजिट का रेट ऑलवेज कांस्टेंट रहता है या बढ़ता घटता रहता है? जवाब दीजिए फटाफट। कांस्टेंट रहेगा या फिर नहीं रहेगा, फिर मैं आपको समझा पाऊंगा। बताइए फटाफट, एफडी का रेट कांस्टेंट रहेगा या बढ़ता घटता रहेगा? तुषार का कहना है कांस्टेंट। शायद बच्चों ने आ, मेरे क्वेश्चन को सही से नहीं समझा। मैंने कहा इस साल एफडी करवाने गया दो हज़ार दस में 2010 में एफडी करवाने गया, आठ परसेंट मिला। अब अगर मैं 2012 में या 2020 में एफडी करवाने जाऊंगा तो क्या मुझे अब भी बारह पर आठ परसेंट रेट का ही मिलेगा या ये चेंज हो चुका होगा? मैं ये पूछना चाह रहा हूं कि अगर मैं आज के डेट पे एफडी करवाता हूं तो यही रहेगा। तो दिया का जवाब आया सर फ्लक्चुएट होगा, बिल्कुल सही जवाब है, ये चेंज होगा। मैं पूछना ये चाह रहा है, कांस्टेंट नहीं होगा। सेम ऐसे, बिल्कुल सही, आपको ये बात समझ में आया कि भैया ये चेंज होता रहता है। सेम आज बॉन्ड का रेट है दस परसेंट और मेरा एफडी का जो रेट है इस दिन में समझना, एफडी का रेट है मेरा सपोज करो आठ परसेंट। इसलिए जो आप इन्वेस्टर हो आप किसकी तरफ स्विच करोगे? आप स्विच मार जाओगे किसकी तरफ सर? बॉन्ड की तरफ, बॉन्ड की तरफ स्विच मार जाओगे, क्योंकि आपको दो परसेंट बॉन्ड में एक्स्ट्रा मिल रहा है, साथ के साथ प्राइसिंग का भी बेनिफिट मिल रहा है। कंपनी ने दस साल का बॉन्ड इशू किया तो दस साल में कंपनी को पता है बढ़ते जाएंगे, बढ़ते जाएंगे, बढ़ते जाएंगे, बढ़ते जाएंगे। एकदम से बैंक वालों ने अपने एफडी का रेट चार परसेंट कर दिया, बैंक वालों ने अपने एफडी का रेट चार परसेंट कर दिया। अब एक्स वाई जेड कंपनी सोचेगा यार चार परसेंट कर दिया, अगर मैं इस बॉन्ड को वापस खरीद के और इसी बॉन्ड को दोबारा मैं बेच दूं पांच परसेंट या सात परसेंट के रेट पे, तब भी पब्लिक खरीद लेगी। तो कंपनी क्या करेगी, बीच में कॉल करेगी कि भैया अपने बॉन्ड को रिडीम कर रहे हैं, हम बॉन्ड को रिडीम कर रहे हैं, क्या रिडीम करवाना चाहते हैं? सारे बॉन्ड को यहाँ पे रिडीम करवा के आपको ऑफर देके खरीद लेगी। उसके बाद दोबारा बोलेगी भैया हम बॉन्ड को इशू कर रहे हैं, अब जो बॉन्ड को इशू कर रहे हैं उसका कूपन रेट जो रखेंगे वो कूपन रेट अब सात परसेंट है, बताओ आपको चाहिए सात परसेंट में? तो आप फिर से कंपेयर करोगे, यार बॉन्ड फिर से सात परसेंट का है, बैंक में एफडी चार परसेंट, तो अब आप कितने का खरीद लोगे? चार परसेंट का बॉन्ड खरीद लोगे, सात सेवन परसेंट वाला बॉन्ड खरीदोगे। क्यों भाई सेवन वाला क्यों खरीदोगे? क्योंकि आपने कंपैरिजन में देखा कि एफडी का रेट तो इससे भी कहीं कम है। तो इस इस चालाकी से आप बताओ, इस चालाकी से एक्स वाई जेड का फायदा हुआ या नहीं हुआ? बताओ कंपनी का इस चालाकी से बेनिफिट हुआ या नहीं हुआ? तो जवाब होना चाहिए सर हुआ, पूरे तीन परसेंट बचा लिए चालाकी करके। लेकिन डिपेंड करता है कि मान लो टेन्योर टेन ईयर था, इसने छह साल में ही इसको कॉल कर लिया और बाकी के चार सालों में फ्रेश इशू कर दिया, तो हमसे एग्जामिनर बोलता है जहां तक उसने कॉल किया यहां से यहां तक मुझे बॉन्ड का एक intrinsic value या एक आईआरआर या वाईटीएम निकाल के बताओ और क्या प्राइस होना चाहिए। मजे की बात, जब रिडीम करेगा तो इस रिडीमेबल का वैल्यू मैंने बोला था कि मैं आपको हजार वापस करूंगा, लेकिन इस वाले रिडीमेबल का वैल्यू हमेशा अलग होगा, क्योंकि आपको एक लुभावना, मान लो मैंने बोला मैं आपको ग्यारह सौ दूंगा, इस तरीके से दिए जाएंगे। समझ में आई बात? तो हम कॉलेबल बॉन्ड क्यों कहते हैं, हम कॉल यील्ड को क्यों कॉल कर लेते हैं? क्योंकि हमें रेट का बेनिफिट मिल जाता है। और आप जब भी बॉन्ड बेचोगे, जब मैं आपको थोड़ा एक्स्ट्रा पैसे दूंगा, ये कॉम्बिनेशन मिला के सब कुछ माइनस प्लस कर लिया जाता है। अच्छा सर, क्या यहां तक समझ में आया? इसका मतलब सर अगर मैं वाई टी सी कहूं यानी कॉलेबल बॉन्ड की बात करूं तो फॉर्मूला क्या होगा sir? Y T C, sir Y T C का क्या होगा? अभी देखो बताते हैं वाई टी सी का क्या होगा। यहाँ फॉर्मूला हो, फॉर्मूला हो और है भी, मैं वाई टी सी का फॉर्मूला बता दूं आपको, बस देखना एक चमत्कार देखना आप। सेलेक्ट हुआ, हाँ हो गया। आपको देखो वाई टी सी का फॉर्मूला बताया जाएगा। सर वाई टी सी का फॉर्मूला देखना कितना खतरनाक फॉर्मूला आएगा। वाई टी सी का फॉर्मूला सर, वाई टी सी का फॉर्मूला ये रहा, वाई टी सी का फॉर्मूला बन गया, वाई टी सी का फॉर्मूला जी बन गया वाई टी सी का फॉर्मूला, और कुछ भी नहीं है। ये लो वाई टी सी का फॉर्मूला बन गया, ये लो वाई टी सी का फॉर्मूला बन गया, ये लो वाई टी सी का फॉर्मूला बन गया, बन गया वाई टी सी का फॉर्मूला। इसका मतलब सर वाई टी सी में भी दो पार्ट आ जाते हैं, एक अप्रोक्सीमेट आ जाता है और एक आपका I R R method आ जाता है। फर्क ये आ जाता है, मतलब सिर्फ यहां आ जाता है कि कॉलेबल बॉन्ड का मतलब है कि समय से पहले कंपनी उसको रिडीम करने जा रही है, बस ये फर्क होता है और नथिंग, दोनों एक ही बातें हैं। तो यानी सर क्वेश्चन में क्या कह रहा था, जो कि आपने इतना सारा फॉर्मूला कह दिया, लो अभी मैं क्वेश्चंस पढ़ के बता देता हूं क्या कहना चाहता है, दोबारा साफ कर देते हैं क्वेश्चन को। क्वेश्चन कहता है कि हमारा फेस वैल्यू तो दे रखा था और मार्केट का प्राइस 1140 है, लेकिन कंपनी ने बोला कि भैया हम 6 साल में ले लेंगे और इसका कॉलेबल रखा कंपनी ने 1100। कहा कि कंपनी ने कहा कि हम इसका कॉलेबल रखेंगे, पहले 1140 था, अब हम आपको मार्केट प्राइस जो है, आपको मार्केट प्राइस उस टाइम था, अब हम मान के चलेंगे कि आपको 1100 यानी आपको रिडीमेबल, पहले हम आपको वापसी करते कितने का, 10,000, यानी आपका रिडीमेबल वैल्यू आपका सॉरी 1000 होता, अब कॉलेबल यानी अब रिडीमेबल वैल्यू आपको 1100 दे दिए। आपके मन में आ गया लालच, यार बाद में 10 साल बाद लूंगा तो मिलेगा मुझे एक ही हजार, आज के डेट पे रिडीमेबल वैल्यू 1100। तो चलो अब आपका रिडीमेबल वैल्यू चेंज हो गया सर, सब कुछ सेम रहेगा, रिडीमेबल वैल्यू बस 1100 लगाना है और झट से आंसर निकाल लेना है, और झट से आंसर निकाल लेना है। तो चलिए सर फॉर्मूले के तो बाद की बात है, इसके बाद टू बी कंटिन्यू करते हैं सर, कंटिन्यू करते हैं। तो फिर से अगेन कौन से दो फॉर्मूले हो जाएंगे, एक हो जाएगा अप्रोक्सीमेट, एक हो जाएगा अप्रोक्सीमेट। सर अप्रोक्सीमेट में क्या होगा सर, यानी आपका Y T C is equal to interest, interest plus redeemable value minus में पी जीरो यानी market price divided by N divided by, ये एफ एम का ही फॉर्मूला है सर, एफ एम का ही फॉर्मूला है, कुछ अलग बात नहीं है इसमें, लास्ट में 100 आता है। तो सर इंटरेस्ट तो 80 ही रहेगा, फेस वैल्यू पे निकलेगा वो, प्लस रिडीमेबल वैल्यू क्वेश्चन में कहता है 1100 हो जाएगा अब, और माइनस 1140 मार्केट प्राइस है, डिवाइडेड बाय एन 10 है। मुझे तो क्वेश्चन याद हो गया है, आपको भी होपफुली समझ में आ रहा होगा, प्लस में 1140।
डिवाइडेड बाई टू, इसको सॉल्व कर देते हैं झटपट से। तो यहाँ पे ग्यारह सौ चालीस, चालीस डिवाइडेड बाई टेन, चार छिहत्तर और ग्यारह सौ प्लस ग्यारह सौ चालीस, ग्यारह सौ प्लस ग्यारह सौ चालीस और डिवाइडेड बाय टू, ग्यारह सौ बीस, सेवेंटी सिक्स डिवाइडेड बाई ग्यारह सौ बीस, ये ग्यारह सौ बीस इंटू हंड्रेड। सर रेट आ गया सिक्स पॉइंट सेवन एट। आप ऐसा बिल्कुल भी मत समझिएगा कि जो वाई टी एम का रेट होगा वही वाई टी सी का आएगा। वाई टी सी बिल्कुल डिफरेंट थिंग हो गया, बस फॉर्मूले और सारी चीजें वही होंगे। सर ये तो आपने इससे कर दिया, अब आई आर आर से भी कर दो, बिल्कुल आई आर आर से कर देते हैं। तो हमें निकालना पड़ेगा एक पॉजिटिव प्रेजेंट वैल्यू और एक नेगेटिव प्रेजेंट वैल्यू। तो हम निकाल लेते हैं सर पहले पी जीरो intrinsic value यानी इंटरेस्ट अस्सी और ब्रैकेट छोड़ देते हैं और ये आ जाएगा रिडीमेबल वैल्यू ग्यारह सौ और ये आ जाएगा। अब छह साल है सर, छह साल, ध्यान दीजिएगा आप कितने साल है सर, छह साल। तो मैं पहले एक सिक्स परसेंट पे फाइंड कर लूंगा और एक सेवन परसेंट पे फाइंड कर लूंगा। तो सेवन पर सिक्स परसेंट छह साल, one divided by one point zero six, एक दो तीन चार पाँच छः, ये आ गया zero point seven zero. G T four point nine one into eighty, three ninety three plus ग्यारह सौ इंटू में पॉइंट सेवन जीरो, सात सौ सत्तर प्लस थ्री नाइन्टी थ्री, ग्यारह सौ तिरसठ। नेट प्रेजेंट वैल्यू ग्यारह सौ तिरसठ और माइनस में आपका ग्यारह सौ चालीस, तो पॉजिटिव आ गया ग्यारह सौ चालीस, ये आ गया तेईस। अब सर नेगेटिव वाले चले जाओ, नेगेटिव करने के लिए आप सेवन परसेंट पे ले लो, सिंपल सी बात है। तो पी जीरो अगेन, हाँ थोड़ा फास्ट कर रहा हूँ समझिएगा। यहाँ पे प्लस आपका रिडीमेबल वैल्यू, रिडीमेबल वैल्यू कितना है ग्यारह सौ। चलिए अब सात परसेंट पे निकालेंगे, one divided by one point zero seven, एक दो तीन चार पाँच छः करना है, दस नहीं क्योंकि छः साल में रिडीम हो रहा है। Six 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 G T four point seven six into eighty, ये आ गया थ्री एट वन, पॉइंट को हटा ही रहा हूँ मैं, ठीक है। ग्यारह सौ into point point six six six, सात सौ बत्तीस, सात सौ बत्तीस प्लस थ्री एट वन, ग्यारह सौ तेरह। ओ माई गॉड, चलो ये तो कम ही आया तो ऑब्वियस सी बात है नेगेटिव आ जाएगा। तो ग्यारह सौ एन पी वी, ग्यारह सौ तेरह माइनस ग्यारह सौ चालीस माइनस ग्यारह सौ चालीस, तो सत्ताईस नेगेटिव, सत्ताईस नेगेटिव। सर झट से यहाँ पे आई आर आर निकाल दो, फॉर्मूला पीछे वाला याद रखना, झट से आई आर आर निकाल लो, आई आर आर मेथड से, यानी हम इसको वाई टी सी ही बोलेंगे, आई आर आर ना बोल के हम बोल देंगे इसको वाई टी सी।
लोअर रेट छः परसेंट प्लस पॉजिटिव तेईस डिवाइडेड बाय पॉजिटिव तेईस प्लस में हो जाएगा सत्ताईस इंटू में एक हो जाएगा, ठीक है ना। तो आपका तेईस प्लस में सत्ताईस पचास, तेईस डिवाइडेड बाय पचास इंटू में छः, ओहो तेईस डिवाइडेड बाय पचास प्लस प्लस छः, ये आ गया सिक्स पॉइंट फोर सिक्स। अब देखिए इन दोनों में थोड़ा बहुत फर्क आ गया, ये था वाई टी सी। अब मुझे आप बताइए क्या वाई टी एम और वाई टी सी दोनों चीजें आपको क्लियर हो गई हो तो हम आगे बढ़ जाएं और आगे की बात करें। मैंने दोनों चीजें आपको करा दिया है, इसमें कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। सर चेंज होगा सिक्स ईयर अप्रोक्स फॉर्मूला में, सर ने भी चेंज, क्या कह रहे हैं सर? सर एन भी चेंज होगा, एन, अरे हाँ ये गड़बड़ हो गया ना, एन मैंने जल्दी जल्दी में, ये भी छः ही होगा क्योंकि एन तो सिक्स हो गया, दिया ने बता दिया, ये एन तो गड़बड़ हो गया सर, एन तो गड़बड़ हो गया। तो चालीस डिवाइडेड बाय छः, छः plus eighty, eighty six divided by ग्यारह सौ, ये बच गया, गड़बड़ हो जाती, ग्यारह सौ बीस, एटी सिक्स ग्यारह सौ बीस, ये ज़्यादा आ रहा है साहब, seven point six seven, seven point six seven ज़्यादा का फर्क आ गया। कैसे सर, कैसे सर? ग्यारह सौ चालीस देख लेते हैं, चालीस डिवाइडेड बाई छः प्लस, अच्छा माइनस एट्टी, गड़बड़ हो गया सर, माइनस एट्टी करना है, छः तो आ जाएगा चौहत्तर, सेवेंटी फोर आएगा ये, है ना, सॉल्व करने के बाद। तो सेवेंटी फोर डिवाइडेड बाई ग्यारह सौ बीस, ये आ गया sir six point three three, six point three three. हाँ जी बताइए, बताइए किसी का कोई डाउट यहां तक बताइए। वाई टी एम और वाई टी सी में किसी का डाउट? दोनों बिल्कुल सेम है और इसमें ज्यादा कोई फर्क है नहीं। हमने तीन चीजें देखा था। नंबर वन आपका current maturity, current yield maturity हो गया, उसमें तो था ही नहीं, क्वेश्चन ही नहीं मिला। वाई टी एम कर लिया, एक एच पी आर जो आप पहले कर चुके हो चैप्टर नंबर थ्री में, जस्ट एक फॉर्मूला लिख के एक क्वेश्चन आपके बुक का मैं कर दूंगा। H P R, sir H P R कहाँ मिलेगा? होल्डिंग पीरियड रिटर्न, ये आपको क्वेश्चन सत्रह मिल जाएगा, जिसमें मुझे ज्यादा नहीं लगता कि टाइम इन्वेस्ट करना होगा क्योंकि चैप्टर नंबर तीन में बहुत टाइम इसमें लगाया है हमने। क्लियर है? आगे बढ़ जाए जाए बताओ, आगे बढ़ जाए, बता दीजिए फटाफट।
यस, तो सर बढ़ जाइए आगे, मैंने बोल ही दिया आगे बढ़ जाइए। तो अब रह गया एच पी आर। देखिए थर्ड पार्ट रह गया, थर्ड पार्ट बीच में ना थोड़ा सा स्लाइड इधर उधर इधर उधर इधर उधर हो गया। हमने अभी स्टार्ट किया था, हमने पहला कर लिया। इसके अंदर दो फॉर्मूले थे, एक था हमारा अप्रोक्सीमेट, अप्रोक्सीमेट का फॉर्मूला था, दैट इज आपका वाई टी एम हो या वाई टी सी, अब समझ में आएगा मैं स्लैश कर दूं तो फर्क नहीं पड़ता। वाई टी सी फॉर्मूला है हमारा इंटरेस्ट, इंटरेस्ट के बाद प्लस आर वी माइनस में P zero divided by N divided by R V plus में P zero divided by two. Formula सारा एक पेज पे लिख लेना है। दूसरा फॉर्मूला था आपका I R R. I R R के हिसाब से क्या निकालोगे sir? Lower rate plus positive NPV divided by positive NPV minus और माइनस नेगेटिव एनपीवी और इनटू में higher rate minus lower rate, ये लिख दिया है। सर एचपीआर का क्या फॉर्मूला होता है? एचपीआर सर, एचपीआर ये होता है sir income plus capital gain divided by P zero market price into hundred. चलिए सर क्वेश्चन नंबर जो मुझे दिख रहा है यहाँ पे क्वेश्चन 4.17, एक जस्ट एक मैं कह दूं तो ये एक औपचारिक है कि मैं ये क्वेश्चंस करने जा रहा हूं, बाकी आपको पहले से आता है। आ जाइए 17 पे, ये पहले से आता है, जस्ट एक मैं मान के चलो क्योंकि इसके बाद मैं ड्यूरेशन वाला करने वाला हूं बस। कहता है एक इन्वेस्टर है जो कि परचेज कर रहा है हजार रुपए पर कैरी कूपन रेट कितने का है, यानी आपका परचेज करता है मार्केट प्राइस हजार है, कैरिंग कूपन रेट कितना है दस परसेंट और सात सौ पचास का एट सात सौ पचास, तो यानी जो परचेज कहता है an investor purchase a rupees हजार रुपए par value bond, par value के बॉन्ड को सात सौ पचास में खरीद लेता है। The bond will be after five year at par, from now at par, पांच साल के बाद भी एट पार ही मिलेगा। The investor keep the bond for sale year price 800 after the receiving interest सौ रुपए in the December 2014, calculate holding period return of the bond. Sir एक बार फिर से समझा दो, सब फिर से समझा दो, फिर से समझा देते हैं धीरे धीरे, इसको जल्दी फास्ट नहीं लेके जाते हैं। कहता है एक इन्वेस्टर है, परचेज कर रहा है हजार रुपए का, मतलब हमारा पार वैल्यू हजार है, इसको करंट मार्केट प्राइस की बात करें तो 750 है, इसके ऊपर 10% का रेट है, इंटरेस्ट जो इनकम होगा 10% पे। The bond will be matured after five year, five year के बाद हो जाएगा। तो सर डेट भी दे रखा था मैंने, डेट ध्यान दिया था अभी, डेट डेट डेट।
जनवरी चौदह में। The investor keep the bond for one year, एक साल रखता है इन्वेस्टर, एक साल के बाद इन्वेस्टर क्या करता है, हटा भाई बॉन्ड को, इस बॉन्ड को बेच देता है कितने का, आठ सौ रुपए का, और इसके ऊपर इंटरेस्ट भी ले लेता है सौ रुपए, यानी आठ सौ रुपए का बेच दिया और इंटरेस्ट ले लिया इसने सौ रुपए का दिसंबर 2014 के अंदर। तो ऑब्वियस सी बात है एक साल में ही बेच दिया। Calculate holding period return of the bond, तो सर फॉर्मूला लगा दो जी sir, H P R is equal to जितना इंटरेस्ट मिला प्लस में आपका capital gain, capital gain divided by आपका जो मार्केट प्राइस था पी जीरो, यानी दो प्राइस हो गया, एक फ्यूचर प्राइस एक आपका प्राइस। तो इंटरेस्ट कितने हैं, सौ रुपए। सर कैपिटल गेन क्या हुआ, कैपिटल गेन क्या होता है सर हमारा, अगर देखा जाए तो पहले समझाया था सर, ये होता है हमारा रिडीमेबल वैल्यू माइनस में पी जीरो जितने का लिया, तो रिडीमेबल कितने का हुआ, ये रिडीमेबल कह लो या फ्यूचर वैल्यू कह लो या पी वन कह लो आप, पी वन कह लो आप, तो कितने का आठ सौ का, खरीदा कितने का था सात सौ पचास का, तो पचास का कैपिटल गेन हो गया डिवाइडेड बाय सात सौ पचास इंटू में हंड्रेड, तो ये आ गया एच पी आर। हाँ सर एच पी आर तो पचास रुपये प्लस सौ रुपये डिवाइडेड बाय सात सौ पचास इंटू हंड्रेड, तो सर बीस परसेंट आ गया। किसी को इस टॉपिक में डाउट है, बाकी इसमें ज्यादा कुछ है नहीं। पोस्ट टैक्स हुआ तो बस वन माइनस टी और टैक्स माइनस करके कर देंगे। इसको हम कैपिटल यील्ड भी बोलते हैं, इसको इनकम यील्ड भी बोलते हैं, जैसे कि हमने देखा था। किसी बच्चे को इस पार्ट में डाउट है तो बता दीजिए, क्योंकि ये वाला टॉपिक हो गया खत्म। अब हम जाएंगे ड्यूरेशन वाले पॉइंट के ऊपर। किसी को दिक्कत है तो बताइए, नहीं तो लास्ट टॉपिक रह जाता है इस चैप्टर का ड्यूरेशन। बाकी क्वेश्चंस मैं होमवर्क में देने वाला हूं आपको, जो आप ट्राई करेंगे। बॉन्ड ड्यूरेशन एक मॉडिफाइड है मेथड और एक है हमारा सर रिलीज वाईटीएम भी रहेगा। रियलाइज वो सेम है बिल्कुल, रियलाइज मैं भी लास्ट में डिस्कस करूंगा। रियलाइज वाईटीएम के अंदर आपको टेबल की जरूरत पड़ेगी बस, बिल्कुल रियलाइज वाईटीएम के अंदर एक टेबल की जरूरत पड़ेगी, उस टेबल के हिसाब से मैं करके बता दूंगा। अभी फॉर्मूला यही है, बस एक टेबल की जरूरत पड़ेगी, उसको मैं अलग से बता दूंगा। सिर्फ तीन सवाल है आपके इसमें रियलाइज वाईटीएम के, बाकी सारा वही है आपका। Sir when realise YTM is asked do have solve with IRR formula, नहीं मैं बता दूंगा तनिष्का, उसके ऊपर अभी थोड़ा होल्ड कर दीजिए। सिर्फ तीन क्वेश्चंस है, मुझे पता है क्वेश्चंस कौन कौन से हैं, तो जैसे जैसे आएगा। अभी इससे पहले वाले तो देखेंगे तो सिर्फ और सिर्फ अप्रोक्सीमेट वाईटीसी पूछा गया है, ये तो आप निकाल ही सकते हैं, ये भी होमवर्क में है। इससे पहले पूछा गया तो वाईटीएम पूछा गया, ये भी निकाल लेंगे जीरो कूपन बॉन्ड का। जीरो कूपन बॉन्ड का वाईटीएम, वाईटीएम क्या होगा मैंने बताया था, वहां पे जीरो कूपन बॉन्ड का आपका प्रेजेंट वैल्यू के हिसाब से निकल जाएगा, सिर्फ और सिर्फ वाईटीएम का, जैसे आपको बताया गया था। या मैं दोबारा लिखवा दूंगा जीरो कूपन बॉन्ड का वाईटीएम, ठीक है।
रिस्क इन बॉन्ड, हाँ बिल्कुल रिस्क इन बॉन्ड।